कूदे जो पीएससी मा होगे बवाल। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर लेथस रे टेंशन, अरे काबर लेथस रे टेंशन, जब अफसर बन के तैं करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आज से हम ctet की कक्षा का प्रारंभ करेंगे, अर्थात Competition Community आपके लिए नया बैच ctet 23-24 को ला रहा है। जो भी आने वाले एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, जो भी आने वाले समय में ctet का एग्जाम देना चाहते हैं, उनके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म हो सकता है। साथ ही आज से हम यूट्यूब पर प्रतिदिन ठीक शाम 7 बजे अपनी कक्षाएं लेंगे और इसके अलावा हमारी जो कक्षा होगी वो किससे प्रारंभ होगी, आपके इन्वायरमेंट से होगी। जो इन्वायरमेंट होगा उसका कंप्लीट कोर्स होगा। ये हमारा जो इन्वायरमेंट होगा साथ ही दो पोर्शन में होगा, एक तो आपका एनसीईआरटी होगा और एक आपका पेडागॉजी होगा। आज से जो हमारी कक्षा होगी वो एनसीईआरटी बेस्ड होगी। चलिए सबसे पहले हम सिलेबस को समझेंगे। क्या है आपका सिलेबस? तो आपके ctet के सिलेबस में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जो आपका इन्वायरमेंट होगा, आपका जो पर्यावरण अध्ययन होगा, वहां से आपके 30 क्वेश्चन आएंगे। अब 30 क्वेश्चन कहाँ से आएंगे हमें ये भी समझना है। तो आपका जो 30 क्वेश्चन होगा वो वहां से 15 क्वेश्चन आपके कहाँ से होंगे, आपके एनसीईआरटी से होगा। ठीक उसी प्रकार 15 क्वेश्चन जो होंगे आपके वो पेडागॉजी से होगा। तो टोटल हुए आपके 30 क्वेश्चन और ये 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के होंगे। एक एक करके हम चीजों को समझेंगे। आज से जो हमारी कक्षा प्रारंभ हो रही है वो हमारी एनसीईआरटी से शुरू होगी। साथ ही ये ctet का जो बैच है उसकी भी ये पहली कक्षा है, मतलब आज से ही आपका बैच प्रारंभ हो रहा है। चलिए आगे समझते हैं। आपका जो एनसीईआरटी का सिलेबस है, सिलेबस पर ध्यान दीजिएगा। सिलेबस को भी आपके स्पष्ट रूप से आपको बताया गया है कि इसमें टोटल क्या होंगे, 6 थीम होंगे। आपके जो सवाल बनेंगे वो घूम फिर कर 6 थीमों पर ही बनेंगे। आप पूरे प्रीवियस ईयर को उठाकर देखेंगे तो आपका जो मैक्सिमम क्वेश्चन है, कभी-कभी 15 से भी ज्यादा क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी से पूछ लेता है।
आपका पहला जो थीम है वो है फैमिली एंड फ्रेंड्स। अगर मैं थीम की बात करूं तो आपका जो इन्वायरमेंट है उसमें टोटल छह थीम है। उस छह थीम का ये पहला थीम जो है वो है आपका फैमिली एंड फ्रेंड्स। अब फैमिली एंड फ्रेंड्स को भी क्या किया गया है, चार उप थीमों में बांटा गया है। कौन कौन सा? आपका relationships, work and play, animals and plants. अब एग्जाम में क्या करता है, सीधा सीधा पूछता है कि आपका जो पर्यावरण है उसमें कक्षा तीन से कक्षा पांच में पर्यावरण को कितने थीमों में बांटा गया है। तो याद रखिएगा टोटल कितने थीमों में बांटा गया है, छह थीमों में। और अगर आपसे सब थीम पूछे, आपका उप थीम पूछे, तो वो कितने आपके चार हैं। आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, आपके कितने हैं ये फोर है। अब हम थीम की बात कर रहे थे तो ये क्या हो गया, आपका पहला थीम हो गया। अब हम बात करते हैं दूसरी थीम की, तो ये आपका दूसरा थीम हो गया, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां। तो टोटल आपके जो थीम हो गए वो कितने हो गए, छह थीम हो गए। अब एग्जाम में क्या करता है, डायरेक्टली आपका सिलेबस से ही सवाल उठा देता है, डायरेक्ट पूछता है कि बताइए एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा तीन और पांच का जो पर्यावरण अध्ययन है उसमें टोटल कितने थीम है। तो आपको याद रखना है टोटल कितने थीम है आपके, टोटल आपके छह थीम है। एक थीम क्या है आपका, फैमिली एंड फ्रेंड्स है, दूसरा क्या है आपका, फूड है, तीसरा शेल्टर, चौथा आपका वाटर है, पांचवा ट्रेवल और छठवां things we make and do. तो ये क्या हो गए आपके टोटल सिक्स थीम हो गए। अगर हम बात करें फैमिली एंड फ्रेंड्स को कितने उप थीमों में बांटा गया है, तो उसे टोटल चार उप थीमों में बांटा गया है, relationships, work and play, animals and plants. तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आपका सवाल, हम जैसे ही टॉपिक करेंगे वैसे ही हम सवाल को भी देखेंगे कि सवाल आखिर आपके एग्जाम में बनते कैसे हैं। एग्जैक्टली आपका जो ctet का जो एग्जाम होता है उसमें सवाल थीम से इसी प्रकार बनते हैं। अब प्रीवियस ईयर को उठाकर देखेंगे तो सवाल यहीं से आ रहे हैं। एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा तीन से कक्षा पांच तक के पर्यावरण अध्ययन को कितने थीमों में विभाजित किया गया है। अभी हमने पढ़ा कि हमारा जो पर्यावरण अध्ययन का जो थीम है जिसमें कितनी कक्षाओं की बात की गई है, कक्षा तीन से पांच तक, तो उसमें हमने कितना टोटल थीम देखा है, टोटल छह थीम। एक बार फिर से हम देखते हैं, ये देखिए ये कितना पहला आपका फैमिली एंड फ्रेंड्स पहला थीम हो गया, दूसरा आपका फूड, तीसरा आपका शेल्टर, चौथा वाटर, पांचवा ट्रेवल और छठवां आपका things we make and do. अब इसका अर्थ क्या है हिंदी में भी समझना है। परिवार एवं मित्र, फूड भोजन, शेल्टर आश्रय और वाटर पानी, ट्रैवल यात्रा, things we make and do हम जो सोचते हैं वो करते हैं। तो ये टोटल आपके छह थीम हो गए। अर्थात आपका जो एनसीईआरटी का जो क्वेश्चन है ना, वो घूम फिर कर आपका इन्हीं थीमों में से बनेगा, आप समझ भी नहीं पाएंगे। तो बस इसी थीम के आधार पर आपके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सभी टॉपिक्स और क्वेश्चन हमें कवर करना है। चलिए ये तो हो गया पहला क्वेश्चन। तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा डी। आप लोग भी आंसर टिक करते जाइएगा, कमेंट करते जाइएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपका, एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा तीन से पांच तक निम्न में से कौन पर्यावरण की थीम नहीं है? आपसे क्या पूछा है? थीम नहीं है। हमने टोटल छह थीम देखे, ठीक। अब इसमें से क्या बोल रहा है? थीम नहीं है पूछ रहा है। तो फूड ये क्या है आपका? फूड क्या ये थीम है? आप लोगों को कमेंट भी करना है ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हुई है या नहीं। उप थीम और थीम में अंतर हमें समझना है। क्या फूड थीम है, क्या वाटर थीम है, क्या ट्रैवल थीम है या प्लांट्स थीम है? आपसे क्या पूछा है कि थीम नहीं है। तो देखिए आपका जो फूड है वो थीम है, वाटर भी आपका एक थीम है, ट्रैवल भी आपका थीम है, लेकिन जो आपका प्लांट्स है वो आपका थीम नहीं है। हमने पढ़ा था कि जो आपका प्लांट्स है वो परिवार एवं मित्र, फैमिली एंड फ्रेंड्स का क्या है, उप थीम है। एक बार हम और देखेंगे। देखिए कोशिश करिए कि आपका जो क्लास है आप क्लास में ही चीजों को याद करें, अलग से आपको पढ़ना ही ना पड़े। ये देखिए फैमिली एंड फ्रेंड्स क्या होगा आपका, एक थीम हो गया। इसके सब थीम्स क्या है आपका, ये प्लांट्स। देखिए ये क्या है आपका, सब थीम है। तो वहां पर क्वेश्चन क्या किया था कि थीम नहीं है, तो आपका जो प्लांट्स है वो थीम नहीं है। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिवार और मित्र का उप थीम क्या है? आपसे डायरेक्ट सवाल पूछ रहे हैं कि परिवार और मित्र, ये कौन सा थीम है आपका? ये पहला थीम है। टोटल कितने थीम है? टोटल छह थीम है, जिसमें पहला थीम क्या है आपका? परिवार और मित्र है। तो आपसे क्या पूछा है, परिवार और मित्र का उप थीम क्या है? तो things we make and do, बिल्कुल ये हमारा क्या है, परिवार एवं मित्र का उप थीम है। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। स्लेटर नहीं, ये आपका क्या है, थीम है। हमने देखा कि ये क्या है, थीम है। वाटर भी आपका क्या है, थीम है, और इनमें से कोई तो नहीं हो सकता है। तो क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे प्लांट्स की। ठीक है, हमने ओवरऑल सिलेबस को समझा कि सिलेबस से कैसे सवाल आते हैं। अब हम थीम में सबसे पहला जो उप थीम है प्लांट्स, पौधे, उसके बारे में आज हम समझेंगे।
अगर हम प्लांट्स की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी जो धरती होती है उसमें मुख्यतः दो घटक होते हैं, एक सजीव घटक और एक निर्जीव घटक। जो आपका पौधा है वो किसमें आता है? सजीव में आता है, लिविंग में आता है। जबकि आपका जो पहाड़ हो गए, पानी हो गई, मिट्टी हो गई, ये नॉन लिविंग में आते हैं। तो समझेंगे यहाँ पर अगर आपसे देखिए ये क्या है, पौधा आपका एक सजीव घटक है, जबकि पहाड़ पर्वत आपका क्या है, निर्जीव घटक है। तो पहला माइंड में ये आना चाहिए कि हमारा जो पौधा है वो सजीव घटक का एक प्रकार है। आगे बढ़ेंगे, पौधों की कुछ विशेषताओं को हम समझेंगे। ये क्या है, एक सजीव घटक है, हमने देखा। और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, बिल्कुल इसमें किसकी प्रोसेस होती है, इसमें फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। तभी तो ये अपना भोजन स्वयं बना पाते हैं, तभी तो ये स्वपोषी कहलाते हैं, तभी तो ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन भी छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को भी छोड़ते हैं। कभी-कभी ये क्या करते हैं, इनका दिन पर डिपेंड करता है, कभी-कभी ये क्या करते हैं, रात के टाइम पे कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं और हमारे लिए ऑक्सीजन को बनाते हैं। आगे बढ़ेंगे, क्लोरोफिल। क्लोरोफिल का यहाँ क्या काम है, क्लोरोफिल के ही कारण क्या होता है, आपका जो पौधा है या पत्ती है ये क्या होता है, ग्रीन होता है। याद रखिएगा, क्लोरोफिल के कारण ही हमारा जो पौधा होता है वो हरा होता है। स्वपोषी होता है, बिल्कुल ये क्या करता है, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाता है, इसीलिए ये क्या कहलाता है, स्वपोषी कहलाता है। श्वसन की प्रक्रिया होती है, निश्चित रूप से इसमें क्या होती है, श्वसन की प्रक्रिया होती है। और हम लोग पढ़ते भी हैं कि इस धरती पर जितनी भी चीजें हैं जिनमें श्वसन की प्रक्रिया पाई जाती है वो क्या होता है, सजीव की श्रेणी में आता है। पर्वत हो गए, पठार हो गए, मिट्टी हो गई, आपकी वायु हो गई, अग्नि हो गई, इन सब में क्या होता है, श्वसन की प्रक्रिया नहीं होती है। जबकि हमारे धरती पर, हमारी पृथ्वी पर जितने भी जीव जंतु है उनमें क्या होती है, श्वसन की प्रक्रिया होती है। ये क्या है आपका फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है। आप इसमें देखते हैं कि एक पौधा है, इसमें क्या होता है, सूर्य की प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में हम क्या करते हैं, भोजन बनाते हैं। हम मीन्स पौधा। इस प्रोसेस को हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहले पौधों में जल, पौधों में जल, प्रकाश, पर्णहरिम। पर्णहरिम मतलब क्या होता है आपका, क्लोरोफिल। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पर्णहरिम का मतलब क्या होता है, क्लोरोफिल तथा कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के निर्माण को प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस कहते हैं। अगर आपसे सवाल करता है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा जब जल, प्रकाश और क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड ये सब क्या होते हैं, मौजूद हो तब हम क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। और कार्बोहाइड्रेट का बनना ही क्या कहलाता है, प्रकाश संश्लेषण का क्रिया कहलाता है। अब इसमें कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं, हमने पढ़ा यहाँ पर वाटर आपका जल है, यहाँ पर सूर्य का प्रकाश है, सनलाइट है आपका, क्लोरोफिल है और आपका कार्बन डाइऑक्साइड है। साथ ही फॉर्मूला को देखेंगे, क्योंकि आपसे डायरेक्ट क्या करता है, कभी-कभी एग्जामिनर फॉर्मूला पूछ देता है कि फोटोसिंथेसिस का क्या इक्वेशन होता है, क्या फॉर्मूला होता है, बताइए। तो ध्यान दीजिएगा, आपका CO2 कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, साथ ही आपका कार्बन डाइऑक्साइड और पानी मिलकर प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में किसका निर्माण करता है, ग्लूकोज का निर्माण करता है, साथ ही ऑक्सीजन बाहर छोड़ता है। आप देख रहे हैं, हम लोग पढ़ते हैं कि अगर पौधे नहीं होते तो हम सांस नहीं ले पाते। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर पौधे नहीं होते तो ऑक्सीजन नहीं होता, और ऑक्सीजन नहीं होता तो हमारे अंदर श्वसन की क-, अ, प्रक्रिया नहीं होती। इसलिए कहा जाता है कि पौधों के बिना, पेड़ पौधों के बिना हमारा अस्तित्व अधूरा है। इसलिए कहा जाता है कि ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधे लगाएं। ये चीज क्लियर हुआ? याद रखिएगा, फोटोसिंथेसिस आपका जो प्रोसेस होता है उसमें आपका वाटर और आपका कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर किसकी उपस्थिति में, सनलाइट और क्लोरोफिल की उपस्थिति में मिलकर ग्लूकोज का निर्माण करते हैं, साथ ही ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। ठीक, अब देखिए अभी हमने क्या किया, अ, अभी हम फॉर्मूला देखें, तुरंत सवाल। अब बताइए, ये आपको कमेंट करके बताना है, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगी कि what is the basic formula of photosynthesis. आपका जो फोटोसिंथेसिस है उसका फॉर्मूला क्या होगा, क्या ऑप्शन ए होगा, क्या ऑप्शन बी होगा, या दोनों होगा, या केवल ए होगा? ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है। अब बार-बार हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लोरोफिल की बात कर रहे हैं, क्योंकि वास्तव में क्लोरोफिल हम सभी ना एक फूड चैन की तरह है। जैसे हम सभी एक दूसरे पर भोजन के लिए निर्भर है ना, वैसे ही जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस में आपकी जो जो इकाइयां पार्टिसिपेट करते हैं, जो भाग लेते हैं, अगर उसमें से एक भी आपका व्यक्ति गायब हो जाए, व्यक्ति इन द सेंस आपका कोई भी एक छोटा यूनिट गायब हो जाए, तो प्रोसेस वहीं पर रुक जाएगा। जैसे आपका प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो रही है, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हो रही है, अगर वहां पर क्लोरोफिल ना हो तो आप कल्पना कर सकते हैं कि उस प्रोसेस पर क्या असर पड़ेगा, उस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पर क्या असर पड़ेगा। तो ये आप लोगों को क्या करना है, कमेंट करना है।
चलिए, क्लोरोफिल क्या होता है? पत्तियों का ग्रीन पिगमेंट होता है। साथ ही इस फोटोसिंथेसिस पिगमेंट, इसे हम क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस पिगमेंट कहते हैं। याद रखिएगा, आपके क्लोरोफिल को ही फोटोसिंथेसिस पिगमेंट कहते हैं। आपसे सवाल डायरेक्ट अगर कर देता है या आपसे पूछ देता है कि फोटोसिंथेसिस पिगमेंट किसे कहते हैं, तो याद रखना है क्लोरोफिल को फोटोसिंथेसिस पिगमेंट कहते हैं। प्रकार याद रखिएगा, टोटल इसके कितने प्रकार होते हैं? टोटल इसके चार प्रकार होते हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका कि क्लोरोफिल कितने प्रकार के होते हैं। तो आप लोगों को याद रखना है कि हमारा जो क्लोरोफिल होता है, जो पर्णहरिम होता है, वो टोटल चार प्रकार के होते हैं, क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी, आपका कैरोटीन और चौथा है आपका जेंथोफिल। ये याद रखना है आपको। अब देखिए, आपका जो ctet का जो एग्जाम का दायरा है ना, वो बढ़ चुका है, ब्रॉड हो चुका है। पहले ऐसा होता था, आप लोग क्वेश्चन पेपर उठाकर देखेंगे 2016-17 तक कि आपका एक पर्टिकुलर एक सिलेबस देता था, एक बुक होता था एनसीईआरटी। आप अगर पहले का एग्जाम ऐसा होता था कि अगर आप क्लास थर्ड से लेकर क्लास फिफ्थ तक का बुक पढ़ लेते हो, एनसीईआरटी पढ़ लेते हो, अगर आप एनसीईआरटी पढ़ लेते हो तो मजाल है कि एक क्वेश्चन भी इससे बाहर आए। तो पहले का एग्जाम ऐसा होता था। लेकिन अब जो क्या कर रहा है एग्जामिनर, अब आपसे दायरा बढ़ा दिया है, अब वो एग्जाम का लेवल बढ़ा दिया है। अब वो प्लांट्स देकर आपसे सिर्फ वो नहीं पूछेगा रेगिस्तान ओक के बारे में और क्रोटोन पौधों के बारे में, अब वो नहीं पूछेगा। अब क्या पूछेगा? ये प्रोसेस पूछेगा, कारण पूछेगा, प्रकार पूछेगा। तो अब आप लोगों को अपना क्या जो नॉलेज होगा वो भी बढ़ाना होगा। प्रकार याद हो गया तो हमारा जो क्लोरोफिल होता है वो कितने प्रकार का होता है? क्लोरोफिल चार प्रकार के होते हैं, क्लोरोफिल ए, बी, जेंथोफिल और कैरोटीन। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल कितने प्रकार के होते हैं? अभी हमने देखा कि क्लोरोफिल कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। कौन कौन सा? तो हमने देखा chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल। क्लियर हुआ? क्लोरोफिल ए और जो बी है उनका क्या काम है? तो क्लोरोफिल ए और जो बी है वो ऊर्जा का भी काम करते हैं, साथ ही ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस होता है उसके सेंटर होते हैं। मैंने बताया ना कि अगर एक यूनिट को हम बाहर निकाल दे तो प्रोसेस पर क्या असर पड़ेगा, निश्चित रूप से आपका जो प्रोसेस होगा वो रुक जाएगा। तो याद रखिएगा जो आपका क्लोरोफिल ए और बी है वो हरे रंग का होता है और ये क्या करता है, एनर्जी का ट्रांसफर करता है। साथ ही यह फोटोसिंथेसिस का सेंटर होता है। क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश में उपस्थित लाल रंग का सबसे अधिक अवशोषण करता है। याद रखिएगा जो आपका क्लोरोफिल होता है वो लाल रंग का सबसे ज्यादा क्या करता है, अवशोषण करता है, उसे ऑब्जर्व करता है।
सबसे ज्यादा किसका करेगा? लाल रंग का करेगा, फिर किसका करेगा? नीला का करेगा, और सबसे कम किसका करता है? बैंगनी का करता है। तो क्रम भी याद रखना है कि क्लोरोफिल सबसे ज्यादा लाल रंग का क्या करता है? अवशोषण करता है, फिर नीले रंग का, फिर बैंगनी रंग का। आपका सवाल है क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश के खालिस्तान तरंगदैर्ध्य को अवशोषित करता है, तो आपको जवाब देना है। क्या लाल और नीला, यहाँ पर हमने कहीं नीला देखा है क्या? नहीं। हाँ नीला तो हम देखे हैं, यहाँ पर नीला है और बैंगनी भी है। तो लाल और नीला, हरा और नीला, हरे और लाल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अभी हमने देखा कि जो सूर्य का प्रकाश है वो सबसे ज्यादा लाल रंग का और नीले रंग का क्या करता है? अवशोषण करता है, फिर लास्ट में आपका बैंगनी का करता है। तो यहाँ ऑप्शन में क्या दिया है आपका? ऑप्शन में आपका ऑप्शन में दिया है लाल और नीला, तो आंसर क्या होगा? लाल और नीला। आगे बढ़ेंगे। पौधों के पत्तों का हरा रंग किसके कारण होता है? क्या ग्लूकोज के कारण होता है, क्या नाइट्रोजन के कारण होता है, क्या क्लोरोफिल के कारण होता है, क्या मैग्नीशियम के कारण होता है? हम लोग बार बार वही बात पढ़ रहे हैं और बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि पौधों का जो हरा रंग होता है, पत्तियों का जो हरा रंग होता है वो किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है। आप लोगों के लिए एक सवाल है कि कुछ पौधे ऐसे हैं जिनका रंग लाल भी होता है, कलर चेंज हो जाता है, तो ये जो कलर चेंजेस पाया जाता है वो किसके कारण होता है, ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। अब बात करेंगे हम पौधों के प्रकार। अब देखिए हम पौधों के बारे में बात की कि पौधा, अभी हमने क्या क्या पढ़ा, अभी हमने पढ़ा कि पौधों की विशेषताओं को देखा कि जो पौधे होते हैं वो क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं, उनमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, ये श्वसन का भी कार्य करते हैं, ठीक। और हमने क्या देखा, हमने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को समझा, उसका फॉर्मूला क्या होता है। साथ ही इसके पहले हम इन्वायरमेंट के थीम को समझ रहे थे कि एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा तीन और कक्षा पांच में कितने थीम है। टोटल हमने देखा छह थीम है। साथ ही परिवार एवं मित्र के कितने उप थीम है, तो टोटल चार उप थीम है। अब हम क्या देखेंगे, अब हम पौधों के प्रकार को समझेंगे। देखिए हमारे पूरे विश्व में जितने भी पौधे पाए जाते हैं उनके सब क्या होते हैं, अलग-अलग प्रकार होते हैं, उनका रंग ढंग, उनका से, अ, साइज, उनका जो कलर होता है वो सब क्या होता है, अलग होता है, वो एरिया भी बहुत अलग होता है। तो मुख्यतः जो पौधों के प्रकार हैं उसको अगर हम आकार के हिसाब से देखें तो चार भागों में बांटा गया है, एक साग, एक झाड़ी, दूसरा, तीसरा आपका लता और चौथा है आपका वृक्ष। अब एक एक करके हम इन सबको समझेंगे। साग, आप नाम सुने होंगे साग का कि पालक साग, आप जो भी साग मीन्स सब्जी, तो मुख्यतः जिस साग की श्रेणी में हम बात करें तो इसमें हम जो भी खाने वाले आपके पौधे होते हैं ना, उनको हम किसमें रखते हैं, साग की श्रेणी में रखते हैं। <clears throat> तो याद रखिएगा साग में आपका क्या आएगा, वो सभी पौधे जिन्हें खाया जा सकता है, जिनका पत्ती फूल कुछ भी हम खा लेते हैं, वो साग में आता है। देखिए डिटेल समझेंगे। ये क्या है आपका, हर्ब्स है, इसे हम क्या कहते हैं, साग कहते हैं। ये सभी को हम क्या करते हैं, खाते हैं, चाहे फूल हो, पत्ती हो, जड़ हो, तना हो। अगर हम इसकी बात करें तो ये छोटे, कोमल और आकाष्ठी पौधे होते हैं। याद रखिएगा ये छोटे, कोमल और आकाष्ठी होते हैं, इसमें लकड़ियों का क्या होता है, अभाव होता है। इस श्रेणी के पौधों की अधिकतम ऊंचाई कितनी होती है, मात्र एक मीटर, बहुत छोटे होते हैं ये पौधे। ऐसे सास, साकी पादप एक वर्षीय जैसे सरसों, अगर आपसे पूछे एक वर्षीय शाक का एग्जाम्पल क्या है तो सरसों। द्विवर्षीय पौधे की बात करें तो चुकंदर, आप देखते होंगे आप चुकंदर को भी खाते हैं, सरसों भी खाते हैं, आप सरसों की भाजी भी खाते हैं, सरसों हम लोग बीज भी प्रयोग करते हैं, साथ ही सरसों का हम ऑयल भी यूज करते हैं। तो इसका प्रयोग हम किसमें कर रहे हैं, खाने में कर रहे हैं। चुकंदर, चुकंदर की हम बात करें तो ये हम इसका प्रयोग अपने सलाद में, फ्रूट में कैसे भी करते हैं। ऑल ओवर ये क्या है, ये भी आपका साग पौधे का एक उदाहरण है। बहुवर्षीय पौधे की बात करें तो देवकेल भी है, ये आपका क्या है, बहुवर्षीय पौधा है। तो एक वर्षीय में आपका सरसों, द्विवर्षीय में आपका चुकंदर और बहुवर्षीय में क्या हो गया आपका देवकेल हो गया। तना क्या होता है, पतला और हरा होता है, ये इनकी पहचान है। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, क्योंकि ये हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए है तो इंग्लिश वाले भी इसको देख सकते हैं। चलिए, ये क्या है आपका झाड़ी। आप देखते होंगे झाड़ी टाइप का रहता है, कांटा कांटा लगा होता है। मैक्सिमम आप जो झाड़ी का एग्जाम्पल देखेंगे उसमें थोड़ा कांटा लगा हुआ होता है, तो ये एक झाड़ी का भी पहचान है। पतले दुबले से फैले फैले रहते हैं, तो ये झाड़ी का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। चलिए समझते हैं झाड़ी के बारे में। निश्चित रूप से आपका जो झाड़ी होता है, जो सब्स होता है, वो हमेशा साग से हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा। साथ ही इसका जो तना होता है वो मोटा व कठोर होता है। निश्चित रूप से साग जो तना होता है ना वो बहुत मुलायम और बहुत पतला रहता है और हरा रहता है, ये पहचान है। लेकिन आपका जो झाड़ी होगा ना वो मोटा होगा, उसका जो तना होगा वो मोटा होगा और कठोर होगा, आप उसको चबा नहीं सकते हो, मतलब पकाना भी चाहो तो दिक्कत होगा। तने पर अनेक क्या होती हैं, शाखाएं होती हैं। देखिए कितने सारे शाखाएं हैं और इतना घना है ये। तो ये क्या है आपका झाड़ी, इसका एग्जाम्पल क्या है? तो गुलाब। आप गुलाब का पेड़ देखे होंगे, मेहंदी का पेड़ देखे होंगे, मतलब पौधा, गुड़हल का देखे होंगे, गुड़हल भी आपका क्या है? झाड़ी का एक प्रकार है। और नींबू। तो हमने देखा अभी साग और झाड़ी, तो साग क्या होते हैं? मुश्किल से एक मीटर भी नहीं होते, बहुत छोटे होते हैं। और साग अगर जहां पर बात है, समझ लीजिएगा इसे हम खाने में प्रयोग करते हैं, हम खाते हैं। और आपकी झाड़ की हम बात करें या झाड़ियां की बात करें तो इसका एग्जाम्पल गुलाब, मेहंदी और गुड़हल और नींबू। अब देखिए इसमें चार पौधे हैं आपके, गुलाब, मेहंदी, गुड़हल और नींबू। इसमें से चार में से आपके जो तीन पौधे हैं उनमें से तीन क्या है आपका? कांटेदार ही है। तो ये भी एक पहचान है किसके? झाड़ का। गुड़हल भी आपका क्या है? एक झाड़ का पहचान है। अब क्या है ये? वृक्ष। हमने अभी क्या क्या देखा? हमने देखा आपका साग, दूसरा झाड़ और आपका तीसरा जो है वृक्ष। वृक्ष तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि वृक्ष की जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज्यादा मजबूत होती हैं, गहराई तक जाती हैं और इसका जो साइज होता है वो दोनों की अपेक्षा बहुत बड़ा होता है। साथ ही ये घने होते हैं, इसमें पत्तियां जो होती हैं घने होती हैं और ये बहुवर्षीय होता है, काफी सालों तक जीता है। ये कौन सा है आपका? एक बरगद का ही एक एग्जाम्पल है। चलिए वृक्ष की हम बात करें तो इनका तना कठोर, सुदृढ़ तथा मोटा होता है, आकार में विशाल होता है, तने पर अनेक शाखाएं चारों ओर फैली होती हैं, साथ ही इनकी जो जड़ें होती हैं वो गहराई तक जाती हैं। आम, नीम और पीपल, पीपल और बरगद जो है ना वो बहुत ही ज्यादा विशाल और घने पेड़ होते हैं, तो इसीलिए इनकी उम्र भी बहुत ज्यादा अधिक होती है। ये क्या है आपका? ये जो इमेज है वो लता को प्रदर्शित कर रहा है। लताएं आप देखते होंगे दीवार में ऐसी कुछ पौधे ऐसी लगे रहती हैं, जमीन में ऐसी फैलती हैं, तो ये भी क्या है? एक पौधे का एग्जाम्पल है, मतलब लता एक टाइप है। हमने साग को समझा, झाड़ियों को समझा और हमने किसको समझा? वृक्ष को समझा। और लता भी आपका क्या है? पौधे का एक प्रकार है। लेकिन लता भी क्या होता है आपका? दो प्रकार का होता है, याद रखिएगा। लता जो है वो आपका दो प्रकार का होता है, अभी हम समझेंगे इसको। इसके तने पतले और कमजोर होते हैं, बहुत पतला होता है, आप देख सकते हैं कहीं पर पता चल रहा है क्या नहीं, ये कितना पतला है, ये देखिए बहुत ज्यादा कमजोर होता है। रस्सी आप लोग देखते होंगे ना एकदम जैसे मुड़ जाता है कहीं पर, तो बिल्कुल तना भी आपका, आपका लता भी ऐसे ही होता है। ये इतने लंबे होते हैं कि ये स्वयं खड़ी नहीं हो सकती है, ठीक, बल्कि किसी अन्य वृक्ष, दीवार, जमीन आदि पर परसते हुए क्या होते हैं, वृद्धि करते हैं। अंगूर, लौकी, कद्दू, इन सभी की क्या होती है, लताएं, ये सब लताएं हैं और ये इनके एग्जाम्पल हैं। अब देखिए, जैसा कि हमने पढ़ा कि ये इतने लंबे और इतने कमजोर होते हैं कि ये खुद से ऐसे आगे नहीं बढ़ पाते, या तो इनको जमीन का सहारा चाहिए, या तो किसी दीवार का सहारा चाहिए, या तो किसी पेड़ का सहारा चाहिए। तो इसी आधार पर लता को भी दो भागों में बांटा गया है, एक आपका आरोही लता और दूसरा आपका विसर्पी लता। आइए समझते हैं दोनों प्रकार को। सबसे पहले हम बात करते हैं लता के प्रकार में विसर्पी लता। तो विसर्पी लता क्या होता है? विसर्पी लता जमीन पर फैलने वाला होता है। याद रखिएगा, विसर्पी मतलब जमीन में फैलने वाला और आरोही मतलब, आरोही आप देखते होंगे, आरोही मतलब बढ़ते क्रम, तो ये बढ़ता है, चाहे वो दीवार के सहारे बढ़े, चाहे वो किसी पेड़ के सहारे बढ़े। तो विसर्पी लता जमीन पर फैलने वाली होती है। इसका एग्जाम्पल क्या है? खीरा, तरबूज और खरबूज। नाम याद रखिएगा, कम से कम इतना याद होना चाहिए आपको कि लताएं दो प्रकार की होती है। एक विसर्पी, विसर्पी मतलब ऐसे याद रखिएगा सर्प, यहाँ पर विसर्पी में सर्प आ रहे हैं और सर्प क्या होते हैं, जमीन में आगे बढ़ते हैं। तो विसर्पी मतलब जमीन में बढ़ने वाले लताएं और आरोही मतलब आपका ऊपर चढ़ने वाली लताएं। इसका क्या एग्जाम्पल है? अमरबेल, मटर, मनी प्लांट। आपके सवाल ऐसे ही बनते हैं और यहीं से सवाल आपके बनेंगे, घूम फिर कर आपका सवाल यहीं से पूछेगा। तो याद रखिएगा लता दो प्रकार के होते हैं, विसर्पी और आरोही। विसर्पी का क्या एग्जाम्पल है आपका? खीरा, तरबूज और खरबूज। और ये क्या होते हैं, जमीन में फैलने वाले होते हैं, जबकि आरोही जो होता है वो क्या होता है, बढ़ता है, तो निश्चित रूप से ये ऊपर बढ़ने वाले लताएं होंगी। <clears throat> आपका सवाल बना लता से, कमजोर तने वाले पौधे। अब देखिए आपने कभी नहीं पढ़ा, ठीक है, कि झाड़ क्या होता है, साग क्या होता है, तो सवाल आपके ऐसे आ गए। अब चूंकि आप पढ़ चुके हो तो इजी होगा। कमजोर तने वाले पौधे जो सीधे खड़े नहीं हो सकते, बस इतना पढ़ लिए ना, सीधे कौन नहीं खड़े हो सकते, साग तो हो जाता है आपका, झाड़ भी हो जाता है और आपका वृक्ष भी हो जाता है, ठीक है, झाड़ियां भी आपकी स्टैंड हो जाती हैं और आपका जो साग होता है वो भी और वृक्ष होता है वो भी, ठीक है। लेकिन आपका जो लता होता है वो बहुत इतना कमजोर होता है कि वो सीधे खड़े नहीं हो पाता है, ठीक। यहीं पर हमको आंसर मिल गया, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, जो सीधे नहीं खड़े हो पाते हैं और बहुत कमजोर होते हैं। तथा अब ये तो लता का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है, हमने जान लिया लता, लेकिन कौन सी लता? लता भी तो दो प्रकार की है, तो ये भूमि पर फैल जाते हैं। हमने पढ़ा था विसर्पी मतलब जो जमीन पर फैलती है उसे हम क्या कहते हैं, विसर्पी लता कहते हैं। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया आपके, विसर्पी लता का, ठीक है, याद रखिएगा। ये किसका एग्जाम्पल है आपके, विसर्पी लता का एग्जाम्पल है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया है, विसर्पी लता। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे है आपका, अभी हमने क्या देखा, पौधों के प्रकार आकार के आधार पर देखा। अब क्षेत्रों के आधार पर भी पौधों को क्या किया जाता है, बांटा जाता है, उनका वर्गीकरण किया जाता है। तो क्षेत्रों के आधार पर इनके वर्गीकरण को हम अगली कक्षा में देखेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।